Hey everyone, welcome back to my YouTube channel once again बच्चों। My name is Adish Khankal and हम लोग यहाँ पे कंटिन्यूएशन कर रहे हैं PythagorasTheorem, जो कि सेकंड चैप्टर है ज्योमेट्री टेक्स्ट बुक का फॉर SSC Class 10 Maharashtra board. तो बच्चों कैसे हो तुम लोग सब लोग? I hope everyone is doing great and everyone is fine. तो यहाँ पे PythagorasTheorem से रिलेटेड काफी सारे टॉपिक्स हम लोग ने पहले भी पढ़े हैं, आप लोग जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं, मैंने उसको प्लेलिस्ट में डाल दिया है, तो क्रोनोलॉजिकली देख लेना। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों, हम लोग आज जो पढ़ने वाले इसके जस्ट पहले मैंने 30 60 90 डिग्री Triangle एंड 45 45 90 डिग्री Triangle का बेसिक कॉन्सेप्ट, फंडामेंटल एंड उससे रिलेटेड बेसिक क्वेश्चंस पढ़ाए हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल के दे दूंगा या फिर सजेस्टेड वीडियोस में भी आपको आ जाएगा, यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। वो वाला वीडियो देख लेना, तब जाकर ये वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। एंड ये हमारा एंड रहेगा 30 60 90 डिग्री का। तो आज हम लोग करने वाले हैं advanced problems on 30 60 90 and advanced problem आपके टेक्स्ट बुक में ज्यादा नहीं है, सिर्फ दो ही है। तो यहाँ पे हम लोग एक प्रूफ रिलेटेड क्वेश्चन एंड उसी से related same to same kind of question एक फाइंड वाला क्वेश्चन भी करेंगे, सिर्फ दो क्वेश्चन एंड यहां पे आपका चार चार मार्क का क्वेश्चन हो जाएगा। तो शुरू करते हैं बच्चों आज का सेशन। ओके, तो आज का सेशन स्टार्ट करते वक्त सबसे पहला हम लोग प्रूफ वाला क्वेश्चन लेंगे एंड देन फाइंड वाला लेंगे, बिकॉज मैंने सोचा कि पहला प्रूफ वाला करते हैं, अच्छी तरह से समझते हैं, एक बार आपको वो समझा तो फाइंड वाला क्वेश्चन तो बहुत ही आसान लगेगा आपको। Let's try to understand the question. Problem set 2 का क्वेश्चन है बच्चा, क्वेश्चन नंबर 16 है and that is triangle PQR is an equilateral triangle. Point S is on segment QR such that QS is equal to 1 upon 3 QR. कुछ समझ तो नहीं रहा अभी फिलहाल के लिए तो, बट डोंट वरी बच्चों, हमें प्रूफ करना है कि nine P S square is equal to seven P Q square and आपके सामने डायग्राम देके रखा है। ये डायग्राम जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया है वैसे के वैसे same to same text book में है, आप लोग चाहो तो देख सकते हैं, एंटायरली द सेम थिंग। तो वही मैंने डिटो यहाँ पे कॉपी किया। ओके, अब हम लोग को यहाँ पे प्रूफ क्या करना है उसके लिए हम लोग प्रूफ को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चों triangle PQR is an equilateral triangle, ये हमें गिवन है। तो Triangle PQR अगर इक्विलैटरल Triangle बनता है तो हमने तो दो चीजें सीखी है बच्चा इक्विलैटरल Triangle में। सबसे पहला चीज हमने क्या सीखा है बच्चा, the sides of an equilateral triangle हमेशा इक्वल होते हैं, सारे के सारे साइड। मतलब क्या मैं बोल सकता यहाँ पे मेरा side PQ will be equal to QR will be equal to PR। Very simple. ये हमने सबसे पहला फंडामेंटल सीखा था किसके बारे में, इक्विलैटरल Triangle के बारे में। यहां पे मैंने इक्वेशन नंबर 1 लिख लिया एंड रीजन चाहो तो लिख सकते हो sides of an equilateral Triangle, या फिर ऊपर ऑलरेडी मैंने लिखा है triangle is an equilateral Triangle, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ना बच्चों यहाँ पे मैं आप लोग को अप्रोच बताता हूं जो मैंने काफी सेशन से आप लोग को इसका अप्रोच बताते आया हूं। वो अप्रोच ये होता है कि आप लोग को प्रूफ क्या करना है, वहां पे को जो साइड दिया है ना वही हम लोग के लिए एक तरह का ना बच्चों एक एडवांटेज होता है, एक अप्रोच होता है। जैसे देखो ना यहाँ पे Proof that 9 PS square, तो आपको वहाँ पे साइड पीएस दिख रहा है बच्चों, मैंने अंडरलाइन करके दिखाया है 9 पीएस स्क्वायर में पीएस, राइट। अब हम Pythagoras Theorem चैप्टर पढ़ रहे हैं तो इसलिए हम लोग का जो भी Triangle हम लोग कंसीडर करेंगे वो सारे राइट एंगल Triangle ही कंसीडर करेंगे। तो मुझे बताओ बच्चों, यहाँ पे जो आपको पीएस दिख रहा है वो कौन से राइट एंगल Triangle को बिलोंग करता है? जरा डायग्राम को ध्यान से देखो बच्चों, आपको पता चल जाएगा। राइट, वेरी गुड बच्चों, पीएस एक हाइपोटेन्यूज है इस पर्टिकुलर Triangle का, जिसका Triangle का नाम है Triangle पीटीएस, राइट ना बच्चों? Yes, so PS is one of the sides of the Triangle PTS, इसलिए हम लोग यहाँ पे ना Triangle पीटीएस को कंसीडर करने वाले हैं। So in Triangle PTS, very simple thing to understand. मैंने पीटीएस क्यों लिया, इसके पीछे का अप्रोच क्या था, ये I hope सब लोग को समझ में आ चुका है, बिकॉज प्रूफ में पीएस करके दिया था and PS is the side of a Triangle PTS, right. चलो, हम लोग को उन्होंने पीएस स्क्वायर निकालने बोला है, तो पीएस स्क्वायर निकालने के लिए ना बच्चों मैं यहाँ पे एक थियरम यूज करूँगा, Pythagoras Theorem. चलो, तो Pythagoras Theorem कैसे यूज करने का रहता है? In Triangle PTS angle PTS is equal to 90 degree, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में बच्चों हम लोग लिखेंगे यहाँ पे क्या, द हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, मतलब पीएस का square is equal to sum of the sides, sum of the squares of the other two sides, मतलब हो जाएगा पीटी का स्क्वायर प्लस एसटी का स्क्वायर। ये हो गया आपका यहाँ तक। इसको इक्वेशन नंबर 2 मार्क कर देना एंड रीजन लिख लेना by Pythagoras Theorem. So so far so good बच्चों, यहाँ तक सबको समझा। बच्चे ये जो क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ ये एडवांस्ड है एंड थोड़ा सा डिफिकल्ट जा सकता है स्टार्टिंग में बच्चों को, इसलिए जरा ध्यान से देखना एंड अच्छी तरह से देखना। अच्छा, PS square is equal to PT square plus ST square तो मिल गया, बट बच्चों जरा प्रूफ में देखो, क्या हमें PS square is equal to PT square plus ST square चाहिए था क्या? नहीं, मुझे तो PS square is equal to PQ square के फॉर्म में चाहिए था। तो मुझे राइट हैंड साइड में पीक्यू चाहिए, यहाँ पे तो राइट हैंड साइड में मुझे पीटी और एसटी मिल रहा है। अब मुझे पीटी नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पे एसटी भी नहीं चाहिए। ये दोनों भी मेरे यहाँ पे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में एक कबाब का हड्डी बन रहा है बच्चों, जो मुझे कबाब में हड्डी नहीं चाहिए। तो कैसे भी करके मुझे इस पीटी को और एसटी को हटाना पड़ेगा, ये इसके पीछे का एक अप्रोच है। ट्राई टू अंडरस्टैंड बच्चों, ये पीटी और एसटी कैसे निकाले। फर्स्ट ऑफ ऑल ना उसके लिए मैं क्या करने वाला हूं, ध्यान से सुनो बच्चों। अब ना बच्चों यहाँ पे दूसरा साइड दिख रहा है बच्चों आप लोगों को पीक्यू। अब पीक्यू यहाँ पे कौन से राइट एंगल Triangle को बिलोंग कर रहा है बच्चा? वेरी गुड गाइस, पीक्यू यहाँ पे बिलोंग करता है सबसे बड़े राइट एंगल Triangle वहाँ पे, विच इज पीटीक्यू। दिखा बच्चा? तो इन Triangle पीटीक्यू करूँगा, बट इस बार ना मैं यहाँ पे Pythagoras Theorem अप्लाई नहीं करने वाला हूँ। ध्यान से सुनो बच्चों, आप लोग समझ जाओगे क्यों मैं यहाँ पे Pythagoras Theorem अप्लाई नहीं कर रहा हूँ। बच्चों जरा Triangle पीटीक्यू को ध्यान से देखो, आपको नहीं लग रहा है बच्चा Triangle पीटीक्यू में एंगल पीटीक्यू 90 डिग्री तो है ही, बट एंगल PQT जो है वो 60 डिग्री है एंड ये था हमारा second fundamental of equilateral triangle. हमने इक्विलैटरल Triangle में ना सिर्फ एक चीज सीखा था कि the sides are equal, but हमने ये भी सीखा था बच्चा all the angles of an equilateral triangle are 60 degree. तो यहाँ पे angle of an equilateral triangle लिखा। बच्चा जो शेडेड Triangle मैंने यहाँ पे बताया है उसमें एक एंगल 90 डिग्री का बना, दूसरा एंगल 60 डिग्री का बना, तो बचा हुआ जो एंगल है जो कि QPT है वहां पे, वो QPT कितना हो जाएगा बच्चों? It will become 30 degree. कैसे? Because remaining angle. A very simple thing to understand बच्चों, I hope everyone has understood. And सबको पता है बच्चा एक Triangle में जब 90 डिग्री होते हैं एंड बाकी के अक्यूट एंगल 30 एंड 60 होते हैं, तो ऐसे टाइप ऑफ Triangle को हम बोलते हैं बच्चा triangle PTQ is a 30 60 90 degree triangle. याद है बच्चों सब लोग को? मैंने बोला था 30 60 90 के बारे में सब कुछ याद रहेगा, I hope so everyone knows this property, right? चलो अगर आपको पता है तो आगे बढ़ते हैं। Triangle PTQ is a 30 60 90 degree triangle. तो हमें दो चीजें पता है बच्चा, side opposite to 60 degree and side opposite to 30 degree, पता है ना बच्चों? चलो साइड ऑपोजिट टू 60 डिग्री सबसे पहला निकालते हैं बच्चों। यहाँ पे साइड ऑपोजिट टू 60 डिग्री कितना है? साइड ऑपोजिट टू 60 डिग्री देखो बच्चों, आप लोग को पीटी दिखेगा, दिखा बच्चों? यस। तो यहाँ पे PT is equal to बच्चों what was side opposite to 60 degree? The side opposite to 60 degree was root three upon two times of the hypotenuse, बराबर है? तो root three upon two times of hypotenuse PQ हो जाएगा। क्लियर सो फार बच्चों? Very easy thing to understand. यहां पे मैं लिखूंगा इक्वेशन नंबर 3 एंड रीजन लिखूंगा साइड ऑपोजिट टू 60 डिग्री। फिर बच्चों मैं साइड ऑपोजिट टू 30 डिग्री भी निकालने की कोशिश करूंगा। तो साइड ऑपोजिट टू 30 डिग्री यहां पे कौन सा दिख रहा है बच्चा आप लोग को? वेरी गुड गाइस, 60 डिग्री का तो हो गया, बट अभी 30 डिग्री का ऐसे देखोगे तो नीचे क्या हो जाएगा? क्यूटी। तो यहां पे क्यूटी इज इक्वल टू बच्चों what was side opposite to 30 degree? Yes, the side opposite to 30 degree was half of the hypotenuse. तो यहां पे half of the hypotenuse PQ हो जाएगा। इक्वेशन नंबर 4 लिखोगे, साइड ऑपोजिट टू 30 डिग्री लिखोगे, नंबरिंग भी कर दिया। अब थोड़ा सा यहाँ पे उबड़ खाबड़ हो रहा है, मैं समझ सकता हूं बच्चों कि यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सिर्फ Triangle ले रहे हैं एंड उस पे प्रॉपर्टीज पे प्रॉपर्टी लगा रहे हैं। क्या हम लोग को जो प्रूफ करना है वो आ रहा है कि नहीं, कुछ समझ तो नहीं रहा है। बट I hope बच्चों आप लोग को यहां तक का तो अप्रोच समझ में आ चुका है, राइट ना? पहला छोटा वाला Triangle लिया, PythagorasTheorem लगा के छुप बैठ गया, फिर बड़ा वाला Triangle लिया, उसमें 30 60 90 करके छुप बैठ गया। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूं बच्चों, जरा ध्यान से देखो, this is an interesting part over here. अब ना बच्चों यहाँ पे जरा ध्यान से देखना, आप लोग को यहाँ पे ना बच्चों क्यूटी करके वैल्यू मिला ना, QT is equal to half of PQ. जरा देखो बच्चों, क्या वो क्यूटी जो है बच्चा, क्या वो क्यूटी दो सेगमेंट से बना हुआ है वहां पे? जरा नीचे देखो बच्चा, क्यूटी दो सेगमेंट से बना है, कौन सा कौन सा, क्यूएस एंड एसटी। तो अगर मैंने इसको आपको ऐसे बताया बच्चों कि जो अंदर का एसटी का वैल्यू अगर मुझे चाहिए, एसटी कहना है बच्चे ST is equal to QT minus QS.
हो सकता है बच्चा जरा ध्यान से देखो, एस टी जो है छोटा सा सेगमेंट, वो क्यूटी बड़ा सेगमेंट से क्यूएस को अगर माइनस करूंगा तो मुझे एस टी मिल जाएगा। बहुत सिंपल है। इसका रीजन बच्चों सब लोग को पता है, the betweenness Q dash S dash T. समझा बच्चों? आप अभी सोच में पड़ रहे होंगे सर आपने एस टी निकाला ही क्यों? इसका रीजन मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं बच्चों। अभी देखो S T is equal to Q T minus Q S हो गया, but S T is equal to Q T. Q T का वैल्यू क्या है? इक्वेशन नंबर 4 को ध्यान से देखो, आपको मिल जाएगा हाफ ऑफ पी क्यू मिलेगा। दिखा बच्चा, इसलिए हमने क्यूटी का वैल्यू निकाला था यहां पे सब्सटीट्यूट करने के लिए। माइनस क्यूएस का वैल्यू क्या है नहीं पता सर, गिवन में देखो बच्चों, ऊपर क्वेश्चन देखना बच्चा, आप लोग को पता चल जाएगा क्यूएस का वैल्यू क्या दिया है। Yes guys, QS is equal to one upon three Q R, तो यहां पे लिखा one upon three Q R. Very simple thing to understand बच्चों, राइट। एक था फ्रॉम इक्वेशन नंबर 4 एंड दूसरा था फ्रॉम गिवन, तो यहां पे मैंने लिख लिया, बट मजा नहीं आ रहा है। मजा इसलिए नहीं आ रहा है because S T is equal to half of P Q minus one upon three Q R. No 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 no, एक में पी क्यू मिल रहा है, दूसरे में क्यू आर मिल रहा है, मजा नहीं आ रहा है सॉल्व करने में। क्या करें इसका बताता हूं बच्चों। हाफ ऑफ पी क्यू को वैसे ही रखते हैं, माइनस वन अपॉन थ्री के बाद में क्यू आर के जगह पे बच्चों क्या मैं यहां पे पी क्यू लिख सकता हूं? ये कैसे किया आपने? देखो बच्चों, Q R and P Q are the sides of an equilateral triangle. Equation number 1 को देखो बच्चों, आपको याद रहेगा। यहां पे क्यू आर नीचे देखो इक्विलैटरल Triangle का साइड है एंड पी क्यू जो है वो भी इक्विलैटरल Triangle का साइड है, तो मैं क्यू आर के जगह पे पी क्यू लिख सकता था। From equation number 1 the answer is हाँ, मैं ये लिख सकता था। Is that clear? अब मजा आ रहा है यहाँ पे। यस बच्चों, अगर आप लोग देखोगे अभी तो लेफ्ट हैंड साइड जो हाफ ऑफ पी क्यू है वो भी पी क्यू के टर्म्स में है एंड वन अपॉन थ्री पी क्यू वो भी पी क्यू के टर्म्स में ही है, तो इसको सॉल्व किया जा सकता है। चलो अभी ना डिनोमिनेटर्स अलग अलग है तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा बच्चा 3 मल्टीप्लाइड बाय 1, 3 1 3 होता है बट उसके साथ पी क्यू भी फ्री है तो थ्री पी क्यू हो जाएगा। माइनस यहाँ पे 2 है डिनोमिनेटर में, वो उधर जाएगा तो टू वन जार टू होगा बट उसके साथ भी पी क्यू फ्री है तो टू पी क्यू हो जाएगा एंड डिनोमिनेटर में आ जाएगा बच्चा two three jar and that is 6। Clear है? अब ना एस टी का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, न्यूमरेटर में देखो three P Q minus two P Q, three P Q minus two P Q होता है वन पी क्यू, मतलब पी क्यू हो जाएगा डिवाइडेड बाय 6 हो जाएगा। हमें यहाँ पे एस टी का वैल्यू मिल चुका है एंड मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया इक्वेशन नंबर 5। बट फिर भी आप लोग अभी भी सोच रहे हो ना मैंने एस टी का वैल्यू क्यों निकाला। अब आपको सारी चीजें पता चल जाएगी बच्चों। देखो यहां पे ना मैंने इक्वेशन नंबर 2 लिखा, इक्वेशन नंबर 3 लिखा एंड इक्वेशन नंबर 5 लिखा, जो चीजें हमें अभी जरूरत है। बाकी सारे इक्वेशन नंबर 1 एंड 4 वो सारे चीजें हो चुकी है, मैंने उसका इस्तेमाल कर लिया, खत्म हो गया। अब देखो बच्चों इक्वेशन नंबर 2 को जरा ध्यान से देखना। आपको इक्वेशन नंबर 2 PythagorasTheorem से मिला था, P S square is equal to P T square plus S T square.
आपको अभी पता चला बच्चों मैंने यहाँ पे पीटी का वैल्यू और एसटी का वैल्यू क्यों निकाला था? यस गाइस, यहाँ पे सब्सटीट्यूट करने के लिए। देखो मुझे पीटी का वैल्यू मिल चुका है 30 60 90 के वजह से एंड एसटी का वैल्यू हमने अब भी निकाला, इतना सब मगजमारी करके। अब मुझे क्या करना है, ये पीटी का वैल्यू और एसटी का वैल्यू सब्सटीट्यूट करना है, दैट्स इट, है कि नहीं बच्चों? तो बताओ मुझे यहाँ पे इक्वेशन नंबर टू क्या हो जाएगा बच्चा? इक्वेशन नंबर टू है P S square is equal to PT square. बच्चों पीटी स्क्वायर कितना है मेरा यहाँ पे? पीटी स्क्वायर मतलब पीटी का value root three upon two P Q है, तो root three upon two P Q the whole square बनेगा। वेरी सिंपल है, ये था पीटी का वैल्यू जो मैंने इक्वेशन नंबर थ्री से डाल दिया, प्लस एसटी का स्क्वायर। बच्चों एसटी का वैल्यू यहाँ पे कितना दिया है, पी क्यू अपॉन सिक्स दिया है, तो एसटी का स्क्वायर कितना हो जाएगा, P Q upon six the whole square हो जाएगा। अब ना मुझे सिर्फ सॉल्व करना है अच्छी तरह से। चलो सॉल्व करते हैं फ्रॉम टू थ्री एंड फाइव। यहाँ पे रीजन लिखना ना भूले। Therefore P S square is equal to, चलो स्क्वायरिंग करते हैं। Whenever we do the squaring everything is has to be squared. तो रूट थ्री का स्क्वायर होता है बच्चा थ्री, टू का स्क्वायर होता है बच्चा फोर एंड पी क्यू का स्क्वायर होता है पी क्यू स्क्वायर, तो three P Q square upon four बनेगा। प्लस पी क्यू का स्क्वायर होता है P Q square upon six का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स। फिर से मजा नहीं आ रहा है यहाँ पे देखो बच्चों, सारे चीजें पी क्यू के टर्म्स में तो है बट डिनोमिनेटर मैच नहीं कर रहा है। अब डिनोमिनेटर मैच नहीं करता है तो काफी सारे बच्चे इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके आते हैं, आप लोग कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन नहीं कर रहा हूं बिकॉज मुझे लगता है कि मेरे टेंथ स्टैंडर्ड के बच्चे थोड़े मेच्योर हो चुके हैं एंड आई होप बच्चों everyone knows the LCM method. LCM का मेथड का मतलब ये होता है बच्चों कि अगर आपको डिनोमिनेटर सेम नहीं मिलता तो आप डिनोमिनेटर को सेम कर सकते हैं। कैसे? देखो बच्चों, नीचे आपको पहला डिनोमिनेटर फोर दिख रहा है, उसको थर्टी सिक्स करना है, तो आप क्या करोगे बच्चों, फोर के टेबल में थर्टी सिक्स तो आता है, कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बट फ्रैक्शन में सबको पता है ना बच्चा, आप सिर्फ डिनोमिनेटर को नाइन से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, आपको न्यूमरेटर को भी नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Multiplying both numerator and denominator by nine. Balance रखना है ना बच्चा, नीचे सिर्फ मल्टीप्लाई बाय नाइन नहीं कर सकते, ऊपर भी तो करना पड़ेगा। तो नाइन को नीचे भी मल्टीप्लाई करो एंड ऊपर भी करो। अगर आपने ऊपर नाइन से मल्टीप्लाई किया तो थ्री नाइन जार कितना होगा, ट्वेंटी सेवन होगा। यहां पे आपको ट्वेंटी सेवन पी क्यू स्क्वायर मिलेगा प्लस एंड यहाँ पे, यहाँ पे twenty seven P Q square upon four into nine, उसको भी तो नाइन से मल्टीप्लाई किया तो वो बन जाएगा thirty six plus P Q square upon thirty six. अब चेक करो बच्चों, क्या आपका डिनोमिनेटर सेम हो गया? The answer to this is yes बच्चों, अब मेरा डिनोमिनेटर सेम हो चुका है बाय एलसीएम मेथड। क्लियर है बच्चा? जिसको लगता है कि ऐसा नहीं करना है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके आएंगे, कर लो बच्चों, ये आपकी मर्जी है, बट क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में नंबर थोड़े बड़े मिलते हैं, इसलिए मैंने आपको अवॉइड करने के लिए बोला था। चलो यहां पे देखते हैं ना, P S square is equal to बच्चों आपका डिनोमिनेटर तो सेम हो चुका है, तो आप न्यूमरेटर को ऐड कर सकते हैं। twenty seven P Q square plus P Q square, twenty seven chocolate में एक चॉकलेट बढ़ गया, कितना होता है ट्वेंटी एट चॉकलेट। तो twenty seven P Q square plus P Q square becomes twenty eight P Q square डिवाइडेड बाय 36। यहां पे देख सकते हो बच्चों आप लोग, इसको सिंप्लीफाई किया जा सकता है। 28 एंड 36 ये दोनों भी किसके टेबल में जाते हैं, 4 के टेबल में जाते हैं। तो हाउ मच आर बच्चा, 4 7 आर 28 एंड 4 9 आर। तो आपको यहां पे फ्रैक्शन क्या मिला बच्चा, P S square is equal to seven P Q square upon nine. But क्या हमें यही पूछा था क्या उन्होंने प्रूफ करने के लिए? The answer is almost yes but no. अगर आप लोग देखोगे ना बच्चे, ये प्रूफ करने को तो नहीं बोला था, तो एक काम करते हो, डिनोमिनेटर में आपको 9 दिख रहा है बच्चों, क्या मैं 9 को वहां पे शिफ्ट कर दूं? यस बच्चा, तो 9 को वहां पे शिफ्ट करूंगा तो 9 पी एस स्क्वायर बनेगा is equal to 7 P Q square as it is रहेगा। क्या हमें यही प्रूफ करने के लिए उन्होंने बोला था? The answer to this is yes and this question comes for 4 marks बच्चों। है तो काफी सिंपल बच्चा, वाकई में बहुत सिंपल है। आपको सिर्फ अप्रोच को समझना था कि आपके PythagorasTheorem में पीटी और एसटी आपका इक्वेशन नंबर 2 में कबाब में हड्डी है। आपको कैसे भी करके पीटी का वैल्यू और एसटी का वैल्यू निकालना है ताकि आप इक्वेशन नंबर 2 में सब्सटीट्यूट कर सको। ये है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के पीछे का अप्रोच। अगर आपको सच में ये अप्रोच समझ में आ गया तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफी सिंपल हो जाएगा। I hope everyone has understood this part. बच्चों अगर आपको सच में ये क्वेश्चन समझ में आ चुका है तो क्यों ना सेम टू सेम ऐसी टाइप ऑफ क्वेश्चन है, एकदम entirely the same, but proof वाले से जगह पे हम लोग यहाँ पे अभी फाइंड करने वाले हैं कुछ ना कुछ। तो काफी इजी है बच्चा, 3 या 4 मार्क के लिए आएगा। Let's try to do that question as well. The question is problem set का second question, question number 7। Triangle ABC is an equilateral triangle. अरे वहां पे भी वही था। Point P is on base BC such that PC is equal to 1 upon 3 BC. वहां पे भी ऑलमोस्ट वैसी था, बट यहाँ पे AB का वैल्यू इस बार देखे रखा है 6 सेंटीमीटर एंड आपको AP फाइंड करना है। बिलीव मी गाइस, आपके टेक्स्ट बुक में इसका क्वेश्चन का डायग्राम नहीं दिया है। यहाँ पे डायग्राम नहीं दिया है, बट मैंने डायग्राम आपके लिए बना के दिया है बच्चों, ताकि आप लोग को आसान हो सके। Let's try to understand the diagram. देखो बच्चों, डायग्राम दिख रहा है, Triangle एबीसी एक इक्विलैटरल Triangle आपको बना के दिया हो। उसके बाद में point P is on base BC, BC में पॉइंट पी दिख रहा है बच्चा। आप सोच रहे होंगे पॉइंट पी मैंने वहां पे ही क्यों डाला, तो point P is on base BC such that PC का वैल्यू जो है ना, पीसी वो बीसी का 1/3 है। 1/3 है मतलब छोटा ही रहेगा ना, हाफ इतना होता है तो 1/3 तो इतना ही होगा। तो पॉइंट पी वहां पे आ गया। फिर मैंने ना ए और पी को कंस्ट्रक्ट कर दिया एंड मैंने ना ए और डी को हाइट बना दिया, just like the same like previous one, entirely same करने की कोशिश की, राइट ना बच्चा। तो PC is equal to one upon three BC बन गया। एंड मैंने आपके लिए ना वहां पे 60 60 डिग्री भी बता दिए, ऊपर का तो अपने आप रिमेनिंग एंगल 60 डिग्री बनने वाला है, तो यहाँ पे 60 60 बना दिया। क्लियर है बच्चों? एंड यहाँ पे एबी का वैल्यू 6 सेंटीमीटर लिखा है, तो मैंने वो भी 6 करके दिया आप लोग को। एंड एपी का वैल्यू निकालने बोला है, जो कि हम लोग को वहां पे जो स्लैंट मैंने बनाया ना डायग्राम में, वो निकालने बोला है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन बच्चों, बट पहला वाला क्वेश्चन अगर अच्छी तरह से समझता है तो ही ये कर सकता है। लेट्स ट्राई टू डू। शुरुआत का अप्रोच तो सेम होने वाला है। Triangle ABC is an equilateral triangle, इसलिए उसके सारे साइड इक्वल होंगे, मतलब एबी is equal to BC is equal to AC, but this time it is also equal to 6 centimetre. है कि नहीं बच्चों? बिकॉज गिवन में इस बार side of the equilateral triangle का वैल्यू देके रखा है 6 सेंटीमीटर, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया, सारे के सारे चीजें 6 सेंटीमीटर हो जाएंगी। इक्वेशन नंबर 1 लिख लेना, वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। ये सारे नंबर जो है ना इक्वेशन करके रखे हैं ना मैंने नंबरिंग, वो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, मैंने इसलिए मार्क किया। अच्छा, अब यहाँ पे ना बच्चों हम लोग को किसका वैल्यू निकालने बोला है, हम लोग को यहाँ पे एपी का वैल्यू निकालने बोला है। अगर किसी ने मुझे एपी का वैल्यू निकालने बोला बच्चों, तो आपको नहीं लगता बच्चों मुझे यहाँ पे एपी का वैल्यू निकालने बोला है तो मुझे ऐसा राइट एंगल Triangle ढूंढना पड़ेगा जहां पे एपी मौजूद हो, जहां पे एपी प्रेजेंट हो, राइट। एंड वो कौन सा Triangle है बच्चा? Triangle एडीपी। सेम लग रहा है बच्चा पिछले वाले जैसा, यस। अभी देखो बच्चों इस क्वेश्चन में क्या होने वाला है। बच्चों अगर Triangle एडीपी लेता हूं तो सबको पता है एंगल एडीपी तो 90 डिग्री है, एंड अगर एंगल एडीपी 90 डिग्री है तो क्या मैं यहाँ पे Pythagoras Theorem अप्लाई कर सकता हूं? जरूर। यहाँ पे Pythagoras Theorem अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा बच्चों, AP square will be equal to, मतलब हाइपोटेनस का square is equal to AD square plus DP square. Clear है? इसका रीजन लिखोगे बच्चा Pythagoras Theorem एंड इक्वेशन को नंबरिंग करोगे बच्चा इक्वेशन नंबर 2 करके। अब ना बच्चों थोड़ा सांस लो एंड आराम से अच्छी तरह से ऑब्जर्व करने की कोशिश करना। हमें यहाँ पे एपी का वैल्यू फाइंड करने बोला है। अब ना मुझे एपी का वैल्यू तो तभी ही मिलेगा जब मुझे एडी का वैल्यू पता होगा एंड मुझे डीपी का वैल्यू पता होगा। अब मैं यहाँ पे नोटिस कर रहा हूं, क्या मुझे एडी का वैल्यू पता है क्या? फिर मैंने देखा अरे AD happens to be the height, मुझे उसका वैल्यू पता नहीं है। ओ my गॉड। फिर मैंने डीपी को चेक किया, क्या मुझे डीपी का वैल्यू पता है? अरे उसका भी वैल्यू पता नहीं है। मतलब फिर से ये दोनों कबाब में हड्डी बन गए। एंड कैसे भी करके मुझे एडी और डीपी का वैल्यू निकालना ही पड़ेगा। ये शुरुआत होता है आपका इधर से अप्रोच। अब बाकी सारे चीजों को भूल जाओ, आप सिर्फ एंड सिर्फ वही दो साइड को फोकस करोगे, एडी एंड डीपी, एंड इसका वैल्यू निकाले बिना आप लोग यहां पे आओगे नहीं। क्लियर है बच्चों? चलो एडी का वैल्यू निकालते हैं एंड डीपी का वैल्यू निकालते हैं। बच्चों यहां पे जरा ध्यान से देखना। अब ना एडी और डीपी में सबसे पहले मैं चीज देख रहा हूं बच्चों, एडी का वैल्यू मुझे एडी दिखा, तो सबसे पहले मुझे बता बच्चा एडी यहां पे कौन से राइट एंगल Triangle को बिलोंग कर रहा है। तो मैंने यहां पे देखा बच्चा एडी जो है ना बच्चा वो Triangle एडीसी को बिलोंग कर रहा है, तो मैंने इन Triangle एडीसी ले लिया। अब बच्चों देखो इन Triangle एडीसी क्या मैं बोल सकता है, एंगल एडीसी 90 डिग्री है, बट इस बार ना मैं इसमें Pythagoras Theorem अप्लाई नहीं करूंगा, क्योंकि Pythagoras Theorem अप्लाई करने के लिए मुझे यहाँ पे सिर्फ हाइपोटेनस का वैल्यू पता है, बाकी के दो साइड का तो पता ही नहीं है, तो मैं निकालू कैसे? तो यहां पे मैं क्या करने वाला हूं मालूम है, in Triangle ADC angle ADC 90 degree है, एंगल एसीडी 60 डिग्री है, एंड एंगल सीएडी जो है वो 30 डिग्री हो जाएगा, या फिर डीएसी जो है वो 30 डिग्री हो जाएगा रिमेनिंग एंगल से। सारे रीजन मैंने यहाँ पे आपके लिए लिख के दिया है। क्लियर है? क्या ये Triangle मेरा 30 60 90 डिग्री Triangle बन गया? यस बच्चों, therefore the triangle ADC is a 30 60 90 degree triangle. बच्चों जब एक 30 60 90 डिग्री Triangle बन जाता है तो हमें दो वैल्यूज पता चल जाती है। कौन से कौन से? सबसे पहला triangle ADC is a 30 60 90 degree triangle, तो साइड ऑपोजिट टू 60 डिग्री कितना होता है? The side opposite to 60 degree यहाँ पे कौन है बच्चा? यहाँ पे एडी है। तो side opposite to 60 degree is always root three upon two times of the hypotenuse, and यहाँ पे हाइपोटेन्यूज है एसी, राइट? इसका रीजन लिखोगे, uh, side opposite to 60 degree. And बच्चों यहाँ पे मैंने सॉल्व भी किया है। बच्चों एसी का वैल्यू जरा डायग्राम में देखो, एसी का वैल्यू कितना मिला है बच्चा? 6 मिला है। तो अगर मैंने एसी के जगह पे 6 डाल दिया तो 2 6 के साथ कैंसिल करेगा कि नहीं? करेगा। तो 2 वन जार 2 how much jar 2 3 jar, तो आपको वहाँ पे 3 मिला एंड यहाँ पे रूट थ्री मौजूद है, तो answer will be three root three. Is that clear to every students? Equation number 3 लिखा एंड लिखा साइड ऑपोजिट टू 60 डिग्री। बच्चों आपको नहीं लगता आपको एडी का वैल्यू निकालना था? Pythagoras Theorem के हिसाब से उन्होंने बोला था दो कबाब में हड्डी थे, उसमें एडी का भी एक वैल्यू था, हमें एडी का वैल्यू मिल चुका है। अब एक और वैल्यू पूछा था उन्होंने, कौन सा था बच्चा? वो डीपी का वैल्यू पूछा था। अब डीपी का वैल्यू निकालना तो थोड़ा मुश्किल है, तो हम डीपी का वैल्यू कैसे निकालेंगे? सबसे पहले मैं डीपी का वैल्यू नहीं निकालूँगा, मैं यहाँ पे निकालूँगा डीसी का वैल्यू। बच्चों DC is the side opposite to 30 degree. The side opposite to 30 degree is always half of the hypotenuse, मतलब हाफ ऑफ एसी हो जाएगा। एसी का वैल्यू यहाँ पे 6 है, डायग्राम को देख सकते हो, तो हाफ इंटू 6 हो जाता है बच्चा 3, मैंने डायरेक्टली लिख लिया, इक्वेशन नंबर 4 कर दिया, साइड ऑपोजिट टू 30 डिग्री लिख लिया। क्लियर है बच्चों यहाँ तक? So far so good. But क्या हमें सच में यहाँ पे डीसी का वैल्यू निकालने बोला था क्या उन्होंने? The answer to this is no, हमें यहाँ पे डीसी का वैल्यू निकालने नहीं बोला था। तो मुझे डीसी का वैल्यू नहीं निकालने बोला है, तो हमें क्या वैल्यू निकालने बोला था? हमें तो डीपी का वैल्यू चाहिए था। तो कैसे करेंगे? वेरी सिंपल बच्चा, डीपी का वैल्यू जो डीपी है, कहने से बच्चा DP is equal to the entire DC minus PC. Yes और नो बच्चा? देखो बिटवीननेस जिसको पता है ना नाइन्थ स्टैंडर्ड का, वो आसानी से समझ सकता है। द डीपी, छोटा सा DP, that is equal to entire DC minus the छोटा पार्ट पीसी, आपको वहाँ पे डीपी मिल जाएगा। क्लियर है बच्चों? Very easy thing to understand. तो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ मालूम है बच्चों, मुझे डीपी का वैल्यू अगर चाहिए रहेगा तो मुझे डीसी का वैल्यू पता होना चाहिए। अब डीसी रहने दो, डीसी ही माइनस पीसी। अगर आप पीसी देख सकते हो बच्चों, क्वेश्चन में देखो पीसी का वैल्यू वन अपॉन थ्री बीसी लेके रखा है। वेरी इजी।
राइट। चलो अब ना यहाँ पे हम लोग लिखेंगे DP is equal to DC। बच्चा डीसी का वैल्यू कितना है, अगर आप देखोगे इक्वेशन नंबर 4 में देखना आपको डीसी का वैल्यू पता है कितना है बच्चों, 3 है। यहाँ पे 3 आ जाएगा, माइनस 1 अपॉन 3 इंटू बीसी को मैंने यहाँ पे 2 लिख लिया। अब आप सोच रहे होंगे कैसे, जरा देखो बच्चों, BC is the side of the equilateral triangle जो कि 6 है, तो 1 अपॉन 3 इंटू 6 कितना बनेगा बच्चा, 2 बनेगा, राइट ना बच्चा। 1 अपॉन 3 इंटू 6 2 बनेगा, 3 वन दा 3 टू जा, तो यहाँ पे मैंने 2 लिख लिया। Very easy thing to understand. तो यहाँ पे बच्चों फ्रॉम 1 एंड 4 लिखा, देयरफॉर डीपी का वैल्यू मिल गया 1। हश, मुझे डीपी का वैल्यू मिल चुका है बच्चों। The answer to this is 1, a very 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 simple thing to understand. अब ना बच्चों हम लोग यहाँ पे इक्वेशन नंबर 5 करके देखो, मैंने इक्वेशन नंबर 2 लिखा, इक्वेशन नंबर 3 लिखा एंड इक्वेशन नंबर 5 लिखा। अब ना आपको यहाँ पे एपी स्क्वायर का वैल्यू निकालना है। देयरफॉर एपी स्क्वायर का वैल्यू क्या हो जाएगा बच्चों, AP square is equal to AD का स्क्वायर। एडी का स्क्वायर मतलब 3 रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा इक्वेशन नंबर 3 के वजह से, प्लस यहाँ पे लिखा है डीपी का स्क्वायर जो कि 1 का स्क्वायर हो जाएगा इक्वेशन नंबर 5 के वजह से। तो मैंने अभी लिखा फ्रॉम 2 3 एंड 5। अब ना बच्चों यहाँ पे एपी स्क्वायर का वैल्यू चाहिए तो 3 का स्क्वायर होता है 9, रूट थ्री का स्क्वायर होता है 3, 9 थ्री जार होता है बच्चा 27, माइनस सॉरी प्लस 1 का स्क्वायर होता है 1। अगर आपको एपी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पे 27 प्लस 1 मिला मतलब 28 मिला, तो एपी का वैल्यू कितना रहेगा बच्चों? By taking square root I get the answer to be root 28. But क्या रूट 28 को मैं सिर्फ रूट 28 लिख सकता हूं? The answer to this is no. हमें पता है बच्चों रूट 28 को सिंप्लीफाई किया जा सकता है। कैसे? AP is equal to 28 could be written as 7 into 4, है ना बच्चों? 7 इंटू 4 क्यों लिखा? बिकॉज सबको पता है बच्चा यहाँ पे 7 का भले ही स्क्वायर रूट नहीं पता हो पर 4 का स्क्वायर रूट हमें पता है, 4 का स्क्वायर रूट 2 होता है, इसलिए यहाँ पे 2 रूट सेवन मिलेगा। And finally you can write बच्चा the answer in units that is centimetre and इसको बॉक्स में डाल देना एंड आपको यहाँ पे एपी का वैल्यू भी मिल चुका है। ये क्वेश्चन काफी सिंपल होता है बच्चा, इसमें अप्रोच सिर्फ दो ही है। पहला मतलब छोटा ट्रायंगल का Pythagoras Theorem अप्लाई करो एंड फिर बड़े ट्रायंगल में 30 60 90 डिग्री करके सारे वैल्यूज निकालो एंड उस Pythagoras Theorem में अप्लाई करो, वहां पे सब्सटीट्यूट करो। इतना सिंपल अप्रोच के से रिलेटेड दो क्वेश्चन है बच्चों आपके टेक्स्ट बुक में, इससे ज्यादा अलावा, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं है बच्चा, एंड इससे ज्यादा आप लोग को कुछ सिखाया भी नहीं है, so you don't have to worry about it. ये दो क्वेश्चन शायद से आई होप सो शायद से सब लोग को समझ में आ चुका रहेगा बच्चों। एक सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चों, थोड़ा लेंथी जरूर है, पहली बार करोगे थोड़ा डिफिकल्ट जरूर लगेगा, बट यस प्रैक्टिस करना, you will definitely understand. Once you are done with this part, हम लोग का नेक्स्ट लेक्चर जो होने वाला है that will be on similarity and right angle triangles and geometric mean corollary. जरूर जल्दी आने वाला है बच्चों, तो Subscribe जरूर करें बच्चा मेरे चैनल को एंड लाइक एंड शेयर करना ना भूले बच्चों, ताकि आप लोग को ऐसे नोटिफिकेशंस एंड ऐसे वीडियोस हर टाइम मिले टाइम पे। Thank you so much for joining बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Do take care of yourself, love you all, thank you so much and bye.